दोस्तों, आप सभी को शरद पूर्णिमा की हार्दिक बधाई। आज 30 अक्टूबर को शरद पूर्णिमा है, माता माँ लक्ष्मी का अति प्रिय दिन। तो मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त आपको माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने का उपाय न दूं, ऐसा कैसे हो सकता है? तो मैं आपको माता माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का एक दिव्य उपाय देने वाली हूँ, तो आप मेरा वीडियो लास्ट तक पूरा देखें। हर मुश्किल हो आसान, सबका है समाधान। नमस्कार, मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त ArchanaGupta अपने चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको शरद पूर्णिमा पर माता माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए एक आपको दिव्य प्रयोग देने वाली हूँ। आपको अमृत की बूंद और जादुई अक्षर तो दूंगी ही, साथ में राहु काल और अभिजीत मुहूर्त का समय दूंगी। जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनके लिए शुभ अंक लेकर आई हूँ। आइए शुरू करती हूँ। जैसा आप जानते हैं, मेरे अमृत की बूंद और जादुई अक्षर दोनों ही ग्रहों पर आधारित हैं। प्रतिदिन के ग्रह परिस्थितियों के आधार पर इन प्रयोगों को मैं तैयार करती हूँ। आप किसी भी राशि के व्यक्ति हों, आपके जन्मांग में ग्रहों की कोई भी अवस्था हो, आप विश्व में किसी भी देश में रहती हो, आप भारत में रहती हो, भारत से बाहर किसी भी देश में रहती हो, ये 10 वर्ष के बच्चों से लेके 90 वर्ष तक के बुजुर्ग, यानी बच्चे से लेके महिला, पुरुष, बुजुर्ग सभी के लिए समान रूप से उपयोगी और प्रभावी है। इन दोनों प्रयोगों को करके, जिसमें कि मात्र आपका एक एक मिनट ही लगता है और प्राकृतिक चीज़ वस्तुओं से ये प्रयोग किए जाते हैं जो कि आपके किचन में ही मिल जाते हैं, जिसमें ना तो आपका समय ही लगता है ना कोई धन खर्च होता है। इन प्रयोगों को करके आप अपने जन्मांक के ग्रहों को संतुलित कर सकते हैं। उन्हें पीड़ित हैं तो उनकी पीड़ाएं शांत होने लगती हैं, कमज़ोर हैं तो उनमें बल आने लगता है और शुभ है तो उनकी शुभता बढ़ने लगती है। जो प्रतिदिन एक प्रयोग किया कराए जाते हैं उनके द्वारा आपके जन्मांक के किसी एक ग्रह को 0.1% शुभ करने का प्रयास किया जाता है। तो दोनों ही प्रयोग आपको एक साथ शुरू करने हैं। इन प्रयोगों का सबसे ज़्यादा फ़ायदा ये है कि सबसे पहले तो आपको मानसिक तनावों से मुक्ति मिलती है, आपकी ऑरा क्लीन होती है, आपकी सोच पॉजिटिव होने लगती है, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होने लगती है। जब आपकी सोच पॉजिटिव होने लगती है तो आपको जो भी मानसिक टेंशन, मानसिक तनाव हो रहा होता है, आपको ग्रहजनित जो भी पीड़ाएं हो रही हैं, हो रही होती हैं, उनमें धीरे-धीरे कमी आने लगती है और आपके ग्रह आपको सपोर्ट करने लगते हैं। तो आपको दोनों ही प्रयोग एक साथ करने हैं। 30 अक्टूबर 2020 दिन शुक्रवार, आज का राहु काल है सुबह दस बजकर सैंतीस मिनट से बारह बजकर एक मिनट तक। इस समय आपको कोई भी शुभ नया कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। आज अभिजीत मुहूर्त का समय है ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट से बारह बजकर चौबीस मिनट तक। इस समय आप कोई भी शुभ नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। aajkiamritkibund में आपको एक हरी इलायची और थोड़ी सी मिश्री का आप अपने ईष्ट को भोग लगाइए। आप जिस भी धर्म से बिलोंग करते हैं उस धर्म के अपने ईष्ट को आप भोग अर्पित कीजिए और उसके बाद इसको आप सेवन कीजिए।
आज का जादुई अक्षर है कमल वाला का। इस का शब्द को आप लेफ्ट हैंड पर कहीं भी लिखकर छोड़ दीजिए। 24 घंटे तक इसे लिखा रहने दीजिए। आप दूसरे दिन नहाएंगे धुल जाएगा। मैं आपको नया शब्द दूंगी, आप इसको फिर से लिख सकते हैं। आप इसको अपने हाथ पर नहीं लिखना चाहते हैं तो छोटी सी एक सफ़ेद कागज़ की चिट ले लीजिए, रेड कलर के पेन से लिखिए और फोल्ड करके पर्स या पॉकेट में रख लीजिए। 24 घंटे तक अपने पास रखिए, दूसरे दिन फाड़कर किसी पेड़ की जड़ में छोड़ दीजिए। आप इसको अपनी मदर टंग यानी मातृभाषा में भी लिख सकते हैं, लेकिन प्रोनाउंसिएशन उसका का ही होना चाहिए। आप मेरे ये वीडियोस देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव शेयर कीजिए कि आपको मेरे वीडियोस कैसे लग रहे हैं। आप मेरे इस चैनल से नए जुड़े हैं या आपने मेरे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में घंटी के बटन को ऑल पर कर लें, जिससे कि मेरे बनाए हुए वीडियो का हर नोटिफिकेशन आपको मिले और मेरा कोई वीडियो आपसे ना छूटे। आप मुझसे अपनी कोई ज्योतिषी समस्या का विश्लेषण चाहते हैं तो मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight zero double seven five zero six five one zero. इस नंबर पर आप कॉल या मैसेज के द्वारा प्रोसीजर जान सकते हैं। आप जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनका ये वर्ष शुभ हो, ऐसी मेरी ईश्वर से कामना है। उन सभी व्यक्तियों को एक वाइट कलर के पेपर पे ग्रीन कलर के पेन से 6 नंबर यानी 6 का अंक लिखकर उसमें 2 हरी इलायची बांधकर वो अपने पास फोल्ड करके अपने पर्स या पॉकेट में रखें। वर्ष भर ये अंक और पुड़िया उनको शुभता प्रदान करती रहेगी। जिनका बर्थडे है वो रखें और जिनकी मैरिज एनिवर्सरी वो पति पत्नी दोनों रखें। आइए अब स्टार्ट करती हूँ मैं अपने दिव्य प्रयोग की, क्योंकि शरद पूर्णिमा 30 तारीख को शाम 5 बजे के बाद लग रही है, तो शरद पूर्णिमा की जो रात्रि पूजा है वो 30 तारीख को ही होगी। स्नान ध्यान की जो पूर्णिमा है वो 31 तारीख की है, क्योंकि 31 तारीख को रात को 8 बजे प्रतिपदा तिथि लग जाएगी, तब पूर्णिमा तिथि नहीं रहेगी। तो अगर आप खीर का भोग सभी जानते हैं और सभी लगाते हैं खीर का भोग, अगर आप खीर का भोग लगा रहे हैं तब आपको 30 तारीख को ही खीर बनाकर उसका चंद्रमा की रोशनी में आपको रखनी है। आज का जो मैं दिव्य प्रयोग देने वाली हूँ वो आपको रात में 9 से 10 बजे के बाद आपको करना है। आप फ्री होकर अपने काम से निवृत्त होकर आप इस प्रयोग को कर सकते हैं। माता महालक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त करने के लिए, क्योंकि चंद्रमा को माता लक्ष्मी का सहोदर माना गया है। चंद्रमा शरद पूर्णिमा पे वर्ष भर में सबसे बड़ा उसी दिन निकलता है। साथ में ही चंद्रमा को उस दिन चंद्रमा की रोशनी में जो हम खीर रखते हैं उसमें अमृत बरसता है और वो अमृत हमें स्वास्थ्य का वरदान प्रदान करता है। तो उस दिन आपको चंद्रमा की रोशनी में 5 से 10 मिनट आप अवश्य खड़े हों और जो मैं आपको प्रयोग दे रही हूँ वो आप उस दिन अवश्य करें। स्थिर लक्ष्मी की आपको प्राप्ति हो, माता माँ लक्ष्मी स्थिर रूप से आपके घर में निवास कर जाएं और आपकी सब इच्छाएं पूर्ति हों, इसके लिए मैं आपको ये प्रयोग दे रही हूँ।
इसमें आपको करना ये है कि आप स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिए, स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर रात को 10 बजे करीब रेड कलर के वस्त्र पहनिए, लाल कलर का ही आप आसन ले लीजिए, अपने घर के मंदिर में आ जाइए। दो दीपक आपको जलाने हैं, एक ऐसा दीपक जलाना है जो कि रात्रि भर जलता रहे, रात भर जलता रहे, और एक आपको कर्म साक्षी दीपक जलाना है जो कि छोटा दीपक जो कि आपका पूजा के समय जलता रहे। और दोनों में ही आपको लाल कलर के कलावे की बाती डालनी है, यानी जिसको हम मौली बोलते हैं उसकी बाती लगानी है, और देसी घी, शुद्ध देसी घी भरना है। आप एक पानी का पात्र ले लीजिए, अपने हाथ धो लीजिए, अपने ऊपर आचमन कर लीजिए, अपने जल छिड़क लीजिए अपने ऊपर, अपने आसन पर जल जल छिड़क लीजिए। अब आप संकल्प ले लीजिए, अपना नाम बोलिए, अपने पिता का नाम बोलिए, अपना गोत्र बोलिए और उसके बाद अपनी मनोकामना बोलिए। आप किस उद्देश्य से ये पूजा कर रहे हैं ये बोलिए, और आप कितने मंत्रों का जाप करेंगे ये भी आप उस समय बोलिए। आप माता से सिर्फ ये कहें कि आपकी असीम कृपा चाहिए, आप कुछ मत मांगिए, बस ये मांगिए मनोकामना की माता मुझे आपकी असीम कृपा चाहिए, आप स्थिर रूप से मेरे पास निवास करें। जल को जब पृथ्वी पर छोड़ दीजिए। आपने दोनों दीपक जला लिए हैं। अब आप माँ को आप सुगंध अर्पित कीजिए, धूप अर्पित कीजिए और कुछ नैवेद्य भी अर्पित कीजिए। अब जो मैं आपको मंत्र दे रही हूँ, इस मंत्र की आप जितनी अधिक से अधिक माला हो सके उन मंत्र, उस माला का आप जाप कीजिए। मंत्र है ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं सिद्ध लक्ष्मी नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं सिद्ध लक्ष्मी नमः। इस मंत्र का आप जितनी अधिक से अधिक माला जाप हो सकता है उतनी माला कीजिए। अगर आप पहले से ही कोई लक्ष्मी मंत्र का जाप कर रहे हैं तब आप उस मंत्र का भी जाप कीजिए। आप चाहें तो इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं, अगर आप पहले से जप रहे हैं तो पहले वाले मंत्र का भी आप जितनी ज़्यादा अधिक संख्या में आप जाप कर सकते हो उतनी ज़्यादा संख्या में आप जाप कीजिए। माता को भोग लगाइए, माता की आरती कीजिए और जो आपने बड़ा दीपक जलाया उसे इतना उसमें घी भरिए कि वो पूरी रात्रि जलता रहे। इस पूजा से माता महालक्ष्मी अति प्रसन्न होती हैं और आपके घर में स्थिर रूप से निवास करने लगती हैं। ये प्रक्रिया क्योंकि हम पंद्रह दिन पहले दीपावली दीपावली से पंद्रह दिन पहले हम ये प्रक्रिया कर रहे हैं, तो हम माँ को आज आमंत्रित कर रहे हैं। आज अपने जो मंत्र का आप जाप करें उस मंत्र को फिर आप दिवाली तक नित्य एक माला आप करते जाएं। आप अगर शरद पूर्णिमा पर ग्यारह माला का जाप कर रहे हैं तो दीपावली तक आप एक एक माला का जाप प्रतिदिन करें। आप अपना कुछ ऐसा नियम बना लें, दीपावली तक आप करते रहें इस मंत्र का जाप। आप देखेंगे आपके अन्य वर्षों की अपेक्षा इस वर्ष आपको आपके कार्य में, आपके धन में, सभी चीज़ में आपको बढ़ोतरी दिखाई देगी। ये बहुत ही सरल प्रयोग है और आपको अवश्य करना भी चाहिए और मैं इसीलिए आपको बता भी रही हूँ। अगर आपको तक ये पहुँच पा रहा है तो आप इसको अवश्य कर लीजिए। आपका, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लग रहा है तो आप मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। अगर आपको अच्छा लगा है तो ये अपने फ्रेंड सर्किल, अपने फैमिली मेम्बर्स और सोशल मीडिया पर इसे शेयर कर दीजिए, जिससे कि अधिक से अधिक लोग इस मंत्र का फ़ायदा उठा सकें और अपनी धन की मनोकामना को पूर्ण कर सकें। और आपका एक शेयर बहुत लोगों की मदद करेगा इस मंत्र को पहुंचाने में। धन्यवाद। मैं कल फिर मिलूंगी अपने अमृत की बूंद और जादुई अक्षर के साथ।